तो गाईज हम आ रखें लाखा मंडल के सूप रसिद शिव मंदिर में और यहां पांडों द्वारा स्तापित बहुत सारे शिव लिंग है आप देख सकते हैं प्राचिन मंदर एवब अपशेच लाखा मंडल भगवान शिव को समरपित यह है यह देखिए काफी प्राचिन यहां पर अवशेश है देख सकते हैं यहां पर देख सकते हैं कितने सारे शिव लिंग है यहां पर एक लाख से उपर शिव लिंग मनाये गए थे पांडों ने इसलिए इसे लाखा मंडल कहते हैं देखिए गाईज यह वाग आईज देखिए कि यह प्राचीन है यहां पर रखे हुए है बिलकुल यह त्रिमूर्ती त्रिदेव तो नहीं है ब्रह्मा विश्नु महेश और हाँ यह देखे यह एक है बहुत सारे एकदम आप देख सकते हैं यह पर बहुत शिगलेंग तो एक लाख से ओपर शिगलेंगे इसलिए इसे लाखा मंदल कहते हैं गाइस आगे बढ़ते हैं गाइस यहां पर हाथ मुद्व अधि बहुती प्राचीन प्राचीन देखे भी एक शिवलिंग रहा होगा जो आप खंडित हो गया है यह कितना है इसे देखे इसे इतने उपर देखे शिवलिंग है उसमें कितने सारे शिवलिंग है यहां पर आप देख सकते हैं नंदी महराज है यहां पर और मंदिर के अंदर पूटो किष्णा मना है इसलिए हम बाहर से ही किचेंगे गाइस आप देख सकते हैं गाइस यह है लाखा मंडल का प्राचीन मंदिर काफी अंदर फोटोग्राफी अलावनियों बट अंदर बहुत बहुत प्राचीन मूर्थियां है यहां पर इतने सारे शिवलिंग तो मतलब असंग की शिवलिंग है यहां आप देख सकते हैं तो आप देख सकते हैं पांची शताबदी में रानी ईश्वरा ने जो चंद्रगुप्ट की पतनी थी और चंद्रगुप्ट जो जलंदर के पुत्र थे तो यह आप देख सकते हैं यहां पर जाते हैं अब जाए जाए विजय है यहां पर देख सकते हैं शिवलिंग तो असंग के हैं यहां पर और आप यहां पर देख सकते हैं कितने बड़े यहां पर शिवलिंग तो यहां पर शिवलिंग तो यहां पर यहां से आप मंदिर यहां पर देख सकते हैं तो आद्टी के टाइम यह डमरू बजाये जाते हैं यहाँ पर देख सब्सक्राइब प्राचीन लकडी का बना घर है यहाँ देखिए प्राचीन बिल्कुल प्रोटेक्टर कुल्चरल हेरिटेग यहाँ से तैदल मार्ग है तो आप यहाँ से पूरा देख सकते हैं नंदी भगवान प्राचीन है पुरा एक्टम यहाँ पुल्च है शिवशंकर विल्कुल है तो गाइज आप लाखा मंडल जरूरा है बहुत मेजिस्टिक मतलब यहाँ पहो थी पुरा मंत्र मुब्द मतलब एक दो यहाँ आकर मैं हो गया हूँ अब देख सकते हैं यहाँ अब देख सकते हैं यहाँ हर हर शिम्भू और हर महादेव देखें हर हर महादेव देखें देखें दो नहीं है अब देखें कर दो यहां कारा आप पुरा देख सकते हैं देखें बहुत हैं पहाड़ों के बीच में इस्तित है लाखा मंडल बहुत सुंदर बिलकुल आप यहां जरूर आईए